हेलो दोस्तों नमस्कार, K.P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। आज हम 500 क्वेश्चन सीरीज का अगला पार्ट करेंगे। यह क्वेश्चन सीरीज TOPIC WISE होगी जिसमें 30 क्वेश्चन होंगे करने के लिए। यह क्वेश्चन लास्ट एग्जाम में आए हुए हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ में ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। के अलावा निम्नलिखित घटना वृत्तांत रिकॉर्ड की विशेषता है। फर्स्ट ऑप्शन है यह पर्याप्त विस्तार से पूर्ण तथ्यात्मक प्रतिवेदन है। सेकंड है यह व्यवहार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है और इसलिए यह शैक्षणिक क्षेत्र के लिए प्रतिपुष्ट या फीडबैक उपलब्ध नहीं कराता। थर्ड है यह घटनाओं का सही वर्णन है। फोर्थ है यह बच्चे की व्यक्तिगत विकास अथवा सामाजिक अंतःक्रिया को वर्णित नहीं करता है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, CTET 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो आंसर दीजिए, 5 सेकंड का समय आपके पास में। आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा हमारा, यह व्यवहार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है और इसलिए यह शैक्षणिक क्षेत्र के लिए प्रतिपुष्टि या फीडबैक उपलब्ध नहीं कराता है। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत पाठ्य योजना में शामिल नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है योजना की दृढ़ता, सेकंड है शिक्षार्थियों का ज्ञान, थर्ड है उद्देश्यों की स्पष्टता, फोर्थ है शिक्षण का ज्ञान। यह भी क्वेश्चन CTET 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सा सिद्धांत पाठ्य योजना में शामिल नहीं है। क्वेश्चन नहीं में पूछा गया, यहाँ पे तीन ऑप्शन से फॉलो कर रहे हैं क्वेश्चन को और एक फॉलो नहीं कर रहा है, वही आपका आंसर होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन सीटेट में भी पूछे जाते हैं। तो पहले आंसर क्वेश्चन को पढ़ेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। तो 5 सेकंड समय आपके पास में, आंसर दीजिएगा। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा योजना की दृढ़ता। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक से संबंधित अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है? फर्स्ट ऑप्शन है विषय वस्तु में प्रवीणता, सेकंड है बैठने की उचित व्यवस्था, थर्ड है शिक्षण अधिगम संसाधनों की उपलब्धता, फोर्थ है विषय वस्तु या अधिगम अनुभवों की आकृति। तो क्वेश्चन में अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक पूछा गया है, तो आंसर दीजिएगा 5 सेकंड समय। यह भी क्वेश्चन सीटेट में पूछा गया है 2012 में, तो आंसर दीजिए। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक विषय वस्तु में प्रवीणता। तो आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? फर्स्ट ऑप्शन है व्यवसायिक, सेकंड है अनुभाविक, थर्ड है भावनात्मक, फोर्थ है आध्यात्मिक। क्वेश्चन CTET 2012 में पूछा गया है, तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड है आपके पास में। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे सीखने का क्षेत्र है अनुभाविक, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हम निम्नलिखित में से किसे देख आकर्षित होते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है किसी वस्तु का बृहत आकार, सेकंड है वह वस्तु जो कुछ अलग दिखाई पड़ती है, थर्ड है गतिशील वस्तुएं, फोर्थ है ये सभी। जेटेट 2011 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो आंसर दीजिएगा, पांच सेकंड समय आपके पास में। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। हम देखकर जिन्हें आकर्षित होती हैं वस्तु का बृहत आकार, जो वस्तुएं कुछ अलग दिखाई देती हैं, गतिशील वस्तु होती हैं, तो इसके अकॉर्डिंग आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा ये सभी, तो आंसर हो जाएगा फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्रिस्टीना अपनी कक्षा को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाती है और वापस आने पर अपने विद्यार्थियों के साथ भ्रमण पर चर्चा करती है, यह की ओर संकेत करता है। फर्स्ट ऑप्शन है सीखने के लिए आकलन, सेकंड है आकलन के लिए सीखना, थर्ड है आकलन का सीखना, फोर्थ है सीखने का आकलन। क्वेश्चन CTET 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको कई बार रिपीटेड क्वेश्चन मिल जाते हैं, काफी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये है और कई बार पूछा भी गया, रिपीटेड क्वेश्चन भी आता है ये, बस थोड़ा सा क्वेश्चन की लैंग्वेज को घुमा दिया जाता है। तो आंसर दीजिएगा, पांच सेकंड समय का आपके पास में। आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सीखने के लिए आंकलन, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना है ताकि संतुष्ट किया जा सके। फर्स्ट ऑप्शन है दूसरों को, सेकंड है प्रेरकों को, थर्ड है उद्देश्यों को, फोर्थ है आवश्यकता को। यह क्वेश्चन आरटेट 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो आंसर दीजिएगा, पांच सेकंड है आपके पास में। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना ताकि संतुष्टि या आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संपन्न घरों के बच्चे क्यों बिगड़ते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है अत्यंत सम्मान संपन्नता के दोष के कारण, सेकंड है अनुशासन की कमी और लाड़ प्यार के कारण, थर्ड है अनावश्यक वस्तुओं या सुविधाओं के कारण, फोर्थ है माता पिता द्वारा बच्चे की ओर लापरवाह होकर केवल अपने आमोद प्रमोद व धन अर्जन में व्यस्तता के कारण। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, तो आंसर दीजिएगा।
आंसर करेक्ट हो जाएगा माता पिता द्वारा बच्चे की ओर से लापरवाह होकर केवल अपने अमोद प्रबोध एवं धन अर्जन में व्यस्तता के कारण। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सहपाठी अधिगम सहयोग करते हैं, इस कथन से आप समझते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है व्यक्तिवाद को समाप्त किया जाए, सेकंड है प्रतिस्पर्धा को समाप्त किया जाए, थर्ड है समरूपी समूह शिक्षण ही प्रजातंत्र का मूलाधार है, फोर्थ है छात्र अपने मित्र समूह से अधिक प्रभावित होते हैं। तो आंसर दीजिएगा। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे सहपाठी अधिगम को सहयोग करते हैं, छात्र अपने मित्र समूह से अधिक प्रभावित होते हैं। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी बालक के प्रारंभिक विकास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। फर्स्ट ऑप्शन है बालक की अपनी मित्र मंडली के प्रति अभिवृत्ति, सेकंड है घर का वातावरण और माता पिता से पिता से बालक का लगाव, थर्ड है संवेगात्मक सुरक्षा की बालक में आंशिक योग्यता, फोर्थ है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आंसर दीजिएगा। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा घर का वातावरण और माता पिता से बालक का लगाव। तो आंसर करेक्ट होगा यहां पे हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अधिगम पर व्यक्तिक और वातावरण से संबंधित कारकों का प्रभाव किस अवस्था तक पड़ता है? फर्स्ट ऑप्शन है पूर्व बाल्यावस्था, सेकंड है बाल्यावस्था, थर्ड है किशोरावस्था, फोर्थ है संपूर्ण जीवन। तो आंसर दीजिए। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा अधिगम पर व्यक्तिक और वातावरण से संबंधित कारकों का प्रभाव संपूर्ण जीवन पर पड़ता है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विद्यालय का वातावरण उस उद्यान की भांति है जिसमें ऐसे वातावरण का निर्माण होता है जहां बालक की शक्तियों का स्वाभाविक विकास हो सके। यह मत किसका है? फर्स्ट ऑप्शन है स्किनर, सेकंड है फ्रोवेल, थर्ड है बेलार्ड, फोर्थ है जीन पियाजे। डेफिनेशन पूछी गई है तो आंसर दीजिए यहाँ पे पांच सेकंड है आपके पास में। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग यह मत फ्रोवेल का है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बालक का स्थायी समायोजन होता है। फर्स्ट ऑप्शन है वातावरण के साथ, सेकंड है नवीन परिस्थितियों के साथ, थर्ड है व्यक्ति की भावनाओं के साथ, फोर्थ है सामाजिक गुणों के साथ। तो आंसर दीजिए।
आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा करेक्ट, बालक का स्थायी समायोजन वातावरण के साथ होता है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते रहें साथ ही साथ में, चैनल को शेयर करते रहें साथ ही साथ में। पियाजे ने बुद्धि को किसके प्रति समायोजन योग्यता के रूप में परिभाषित किया है? फर्स्ट ऑप्शन है भौतिक एवं सामाजिक पर्यावरण, सेकंड है जन्मजात वृद्धि, थर्ड है परिवार की मांग, फोर्थ है कार्य जीवन की मांग। काफी अच्छा क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा। आंसर करेक्ट हो जाएगा भौतिक एवं सामाजिक पर्यावरण। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा का स्वस्थ शैक्षिक वातावरण बनाए रखने हेतु निम्न में से आवश्यक है। फर्स्ट ऑप्शन है छात्रों को शारीरिक व्यायाम के लिए दी जाने वाली छूट, सेकंड है शिक्षक का मानसिक स्वास्थ्य, थर्ड है विद्यालय की मनोविज्ञानशाला द्वारा किया जाने वाला कार्य, फोर्थ है कक्षा की स्वच्छता। तो आंसर दीजिएगा। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा शिक्षक का मानसिक स्वास्थ्य। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से क्या अधिगम में सहयोग करने वाला कारक नहीं है? तो फर्स्ट ऑप्शन है अनुशासनहीनता, सेकंड है सीखने की इच्छा, थर्ड है शैक्षिक पृष्ठभूमि, फोर्थ है शिक्षक की शिक्षण विधियां। सीटेट में इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, नहीं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे तीन फॉलो कर रहे हैं, एक इसे फॉलो नहीं कर रहा है। तो आंसर एक बार क्वेश्चन एक बार देखेंगे, अधिगम में सहयोग करने वाला कारक नहीं है, तो नहीं वाला हमें छांटना है, वही हमारा आंसर होगा। तो आंसर दीजिए, आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा अनुशासनहीनता अधिगम में सहयोग करने वाला कारक नहीं होगा। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों का मस्तिष्क साफ स्लेट की तरह होता है जिस पर समाज जो चाहे लिख सकता है। निम्न में से यह कथन किसका है? फर्स्ट ऑप्शन है स्किनर, सेकंड है जिन पियाजे, थर्ड है लॉक जे, फोर्थ है जेवी वॉटसन। क्वेश्चन पूछा गया है कि बच्चे का मस्तिष्क साफ स्लेट की तरह होता है जिस पर समाज जो चाहे लिख सकता है। तो यह डेफिनेशन पूछी गई है, काफी अच्छा क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा। आंसर हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा लॉक जी ने बच्चे का मस्तिष्क साफ स्लेट की तरह बताया है और समाज जो चाहे वह लिख सकता है। तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, इसका अकॉर्डिंग हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
प्राकृतिक पर्यावरण का प्रभाव अधिगम की दशा को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है से तात्पर्य है। फर्स्ट ऑप्शन है जलवायु और वायुमंडलीय दशाओं का योग बालक की बौद्धिक निष्पत्ति और सृजनात्मकता पर गहरा प्रभाव डालते हैं। सेकंड है अधिक ताप और आर्द्रता बालकों की मानसिक क्षमता के विकास का द्योतक है। थर्ड है जलवायु और वायुमंडलीय दशाओं के योग का प्रभाव बालकों की मानसिक क्षमता को प्रभावित नहीं करता है। फोर्थ है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आंसर दीजिएगा, पांच सेकंड है आपके पास में। आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे जलवायु और वायुमंडलीय दशाओं का योग बालक की बौद्धिक निष्पत्ति और सृजनशीलता पर गहरा प्रभाव डालती हैं। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी दूसरी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर चेतना को केंद्रित करना है। फर्स्ट ऑप्शन है अधिगम, सेकंड है पर्यावरण, थर्ड है ध्यान, फोर्थ है अपरिपक्वता। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है ये। तो आंसर दीजिए। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा किसी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर चेतना को केंद्रित करना ध्यान है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमें यहाँ पे हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखेंगे। मानसिक गणनाओं को प्रयोगात्मक ढंग से निष्पादित करके समस्याओं का समाधान करना है। फर्स्ट ऑप्शन है स्मृति कौशल, सेकंड है प्रत्यक्षीकरण, थर्ड है रुचि, फोर्थ है शारीरिक क्रियाशीलता। तो आंसर दीजिए। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे मानसिक गणना को प्रयोगात्मक ढंग से निष्पादित करके समस्याओं का समाधान करना स्मृति कौशल कहलाता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बालकों में अधिगम की प्रक्रिया में योगदान करने वाला महत्वपूर्ण कारक है। फर्स्ट ऑप्शन है वातावरण, सेकंड है अभिप्रेरणा, थर्ड है बालक की आयु, फोर्थ है ये सभी। तो आंसर दीजिए। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा बालकों में अधिगम की प्रक्रिया में योगदान करने वाला कारक वातावरण, अभिप्रेरणा, बालक की आयु महत्वपूर्ण कारक है। तो आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ये सभी। तो फोर्थ आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे। बुद्धि सीखने में सहायता करती है, इस कथन से आप फर्स्ट ऑप्शन है पूर्णतः सहमत है, सेकंड है आंशिक रूप से सहमत है, फोर्थ है पूर्णतः सहमत नहीं है, माफ कीजिए थर्ड है, फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बुद्धि सीखने में सहायता करती है, इस कथन से आपका क्या विचार है? तो आंसर दीजिएगा। आंसर में करेक्ट हो जाएगा पूर्णतः सहमत है। तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा का भौतिक वातावरण होना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है प्रकाश युक्त, सेकंड है हवादार, थर्ड है कोहला युक्त, फोर्थ है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि कक्षा का वातावरण किस प्रकार का होना चाहिए, तो आंसर कर दीजिए। तो आंसर यहाँ हमारे यहाँ पे हो जाएगा, भौतिक वातावरण को पूछा गया है तो यहाँ पे प्रकाश युक्त होना चाहिए, हवादार भी होना चाहिए, कोहला युक्त होना चाहिए। तो आंसर इसका अकॉर्डिंग हो जाएगा हमारे यहाँ पर फोर्थ ये सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जो जुड़वा बच्चों को दो अलग अलग स्थान पर रखा जाता है, एक स्थान पर जहां धर्म, सांस्कृतिक संस्कार आदि का वातावरण है, वहीं दूसरे स्थान पर अंधविश्वास और रूढ़िवाद का वातावरण है, तो बच्चों के बड़े होने पर उनके विचारों पर पड़ने वाला वातावरणीय कारक होगा। फर्स्ट ऑप्शन है भौतिक कारक, सेकंड है सामाजिक कारक, थर्ड है आर्थिक कारक, फोर्थ है सांस्कृतिक कारक। तो आंसर दीजिए। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, यह क्वेश्चन सीटेट में भी पूछा गया इस प्रकार का क्वेश्चन। तो आंसर दीजिए, पांच सेकंड आपके पास में। आंसर इसका अकॉर्डिंग हमारा करेक्ट हो जाएगा फोर्थ, सांस्कृतिक कारक, क्योंकि बच्चा जिस संस्कृति में रहेगा या जिस प्रकार के एनवायरनमेंट में या वातावरण में रहेगा तो उसका उसके ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो आंसर फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दुष्यंतता है। फर्स्ट ऑप्शन है एक शारीरिक दशा, सेकंड है एक मानसिक दशा, थर्ड है एक सामाजिक दशा, फोर्थ है एक आर्थिक दशा। तो आंसर दीजिए। आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा, यह एक मानसिक दशा है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा, हो जाएगा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? फर्स्ट ऑप्शन है पियाजे, सेकंड है वुडवर्थ, थर्ड है बैलेंटाइन, फोर्थ है रॉश। तो यूपी टेट 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है यह, तो आंसर दीजिए। आंसर इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा हमारे यहाँ सेकंड, वुडवर्थ ने संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा माना है, तो आंसर है यहाँ पे हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक से शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती? फर्स्ट ऑप्शन है अनुकरण, सेकंड है अभिप्रेरणा, थर्ड है स्कूल का बस्ता, फोर्थ है पुरस्कार। यह क्वेश्चन यूपी टेट 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा गया कि एक से शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती है, तो यहां पर तीन उसे फॉलो कर रहा है और एक इसे फॉलो नहीं कर रहा है, तो वही हमारा आंसर होगा कि क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है। तो आंसर दीजिए। आंसर में यहां पे करेक्ट हो जाएगा स्कूल का बस्ता, तो आंसर हो जाएगा यहां पे हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाला कारक है। फर्स्ट ऑप्शन है अनुकरण, सेकंड है प्रसन्नता व निंदा, थर्ड है प्रतियोगिता, फोर्थ है ये सभी। तो यूपी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है ये, तो आंसर दीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होना चाहिए सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाला कारक अनुकरण, प्रशंसा व निंदा, प्रतियोगिता, ये सभी कारक है। तो आंसर हमारा यहां पे हो जाएगा फोर्थ। तो दोस्तों हमारा सेशन ये भी समाप्त होता है, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। तो जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।